नमस्कार, Acharya Salil चैनल में आप लोग का स्वागत है। आज मैं अपने एक फॉलोअर्स की रिक्वेस्ट पे फिर आप लोग के बीच में आया हूँ। मेरे फॉलोअर का नाम है मिस्टर ऋषभ भारद्वाज और इन्होंने मुझसे रिक्वेस्ट किया है कि General Bipin Rawat पे वो एक एस्ट्रोलॉजिकल वीडियो चाहते थे। अब जो डेटा मेरे पास है वो बिल्कुल ऑथेंटिक डेटा है और ये कुंडली, यदि ये डेटा पहले आया हुआ होता तो शायद मैं कुछ एडवाइस दे सकता था जनरल रावत को। लेकिन कहते हैं कि जैसे कहा जाता है ना कि मृत्यु अटल है और वो अपनी जगह पहले से तय करती है कि कहाँ पे आदमी को मरना है। लंबे समय से जितने भी राजा महाराजा बादशाह रहे हैं उनके एक ज्योतिषी होते थे और मुझे अच्छी तरह याद है, मैं ऐसे कई प्रधानमंत्री को जानता हूँ जो ज्योतिषियों की सलाह पे काम करते थे और ख़ासतौर से मैं अटल बिहारी वाजपेयी जी का नाम लूँगा कि वो उनको ज्योतिष पे बहुत विश्वास था और उसी के अकॉर्डिंगली वो काम भी करते थे। तो मैं सभी लोगों से निवेदन करूँगा कि जाते तो आप लोग हैं ज्योतिषियों के पास सलाह लेने के लिए, तो एक बार जब भी कोई मेजर कोई इम्पोर्टेंट डिसीजन ले रहे हों, ट्रेवल कर रहे हैं, तो एक बार ज्योतिषी से सलाह लीजिए, क्योंकि मुझे सबको मालूम है कि हर वीवीआईपी के एक एक नहीं दो दो ज्योतिषी होते हैं और वो जब भी चुनाव लड़ने जाते हैं, जब भी कोई मेजर डिसीजन लेते हैं तो पूछते हैं, लेकिन कभी-कभी चूक कर जाते हैं। तो इन चूकों से बचना चाहिए। ये मेरा इस चैनल के माध्यम से सभी वीवीआईपी से निवेदन है। आइए डिस्कस करते हैं जनरल रावत की कुंडली। इनका जन्म जो है वो 16 मार्च 1958 को हुआ था और मेष लग्न की कुंडली है। लग्न में केतु बैठा हुआ है, दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा, छठा घर खाली है। सातवें घर में गुरु और राहु बैठा हुआ है। इसका मतलब क्या हो गया कि राहु और केतु के बीच में लगभग सभी ग्रह आ गए। सातवें घर में गुरु और राहु है, जिसको हम बोलते हैं गुरु चंडाल योग। गुरु यहाँ वक्री है। आठवां घर खाली, नौवें घर में शनि है, दसवें घर में वीनस, मून, मंगल। अब आपको देखिए ग्यारहवें घर खाली और बारहवें घर में सूर्य और बुध है, लेकिन हम फोकस करेंगे यहाँ पे कि मंगल जो है, मंगल बैठा हुआ है दसवें घर में चंद्रमा के साथ और शुक्र के साथ।
तो इस कुंडली में शुक्र मार्केस का रोल प्ले करेगा। चंद्रमा और मंगल दोनों बहुत अच्छी पोजीशन में बैठे हुए हैं, जिसको हम बोलेंगे एक फोर्थ लॉर्ड टेंथ हाउस में बैठा हुआ है और मंगल लग्नेश है, मतलब लग्न का स्वामी है और चंद्रमा के साथ में बैठ गया, तो ये एक बहुत बड़ा राजयोग होता है। लेकिन वीनस जब भी कनेक्ट होगा तो वो आपको एक कष्ट दे देगा और मार्केस का रोल प्ले करेगा। शनि की महादशा चल रही है, शनि की महादशा में राहु का अंतर और मंगल का प्रत्यंतर चल रहा है वर्तमान समय में। शनि बैठे हुए हैं नवें घर में, राहु बैठे हुए हैं सातवें घर में, जो गज जो गुरु चंडाल योग को इफेक्ट कर रहे हैं। और मंगल जो है, मंगल बैठे हुए हैं दसवें घर में और मंगल के साथ में बैठा हुआ है चंद्रमा और शुक्र बैठा हुआ है। शुक्र इस कुंडली में प्रबल मार्केस है। राहु सप्तम में बैठ गया, शुक्र की राशि में राहु बैठा हुआ है। ये एक बहुत बड़ा पॉइंट है। आप देखिए, राहु मैंने अक्सर बोला है एरी होता है, एरी हवा, धुआं, इसको पकड़ना बहुत जरूरी है। और जब हम नवांश कुंडली में जाके देखते हैं तो यही राहु थर्ड हाउस में बैठा है। थर्ड हाउस का मतलब होता है ट्रेवल करना, और जो मरने के बेसिक कॉम्बिनेशंस होते हैं, जिसमें हम लोग देखते हैं कि सिक्सटी फोर्थ नवांश क्या था, बाईसवें देशकाण क्या था, तो वो पूरे पैरामीटर्स इसमें लग रहे हैं। इसका मतलब क्या हुआ, कुंडली में जो उम्र थी वो साठ से पैंसठ साल वाली उम्र थी, मतलब उनके डिपार्चर का टाइम था। एक्सीडेंटल उनकी डेथ होनी थी, कुंडली साफ बता रही है। मैंने करीबन दस बारह ऐसी कुंडलियां देखी हैं जिनकी डेथ हेलीकॉप्टर क्रैश में हुई है। मैंने माधवराव सिंधिया जी को भी बताया था कि आपकी जो कुंडली में ये कॉम्बिनेशन है, और उन्होंने मुझको बताया था कि उनको किसी जोशी ने बताया था कि ऐसा कुछ आपके साथ होगा। और आपको मैं बताना चाहता हूं कि जब माधवराव सिंधिया की डेथ हुई थी, दरअसल माधवराव सिंधिया को नहीं जाना था, जाना था शीला दीक्षित को। लेकिन कहते हैं ना कि जब मृत्यु होती है वो अटल है, और शीला दीक्षित का प्रोग्राम एकदम कैंसिल हुआ, माधवराव सिंधिया गए और वापसी में वो प्लेन क्रैश हुआ था। आपको इसकी पूरी इन्फॉर्मेशन गूगल में मिल जाएगी। इसके बाद मैं एक बहुत पुरानी घटना आपको बताना चाहता हूँ, हालांकि बहुत पुरानी नहीं है। दो हज़ार सात में जुलाई के महीने में छत्तीसगढ़ में प्ले हेलीकॉप्टर क्रैश हुआ था। बिल्कुल वही पैरामीटर्स थे और करीबन करीबन मैंने दस कुंडलियों में देखा है कि हेलीकॉप्टर जब क्रैश होता है तो क्या उनकी कुंडली में कॉम्बिनेशन थे, बिल्कुल थे, और वैसे ही उनका डिपार्चर हुआ। सवाल ये उठता है कि क्या कोई षड्यंत्र था जैसा कि सोशल मीडिया में चल रहा है कि षड्यंत्र के शिकार हुए, कोई प्लानिंग, कोई ये वो ऐसा वैसा। मैंने हमेशा बोला है भारत की कुंडली में कि लग्न में राहु बैठा हुआ है और राहु जो होता है वो बड़ा मिस्टीरियस होता है, उसको समझना बहुत मुश्किल होता है। और यही राहु नवांश कुंडली में थर्ड हाउस में बैठा हुआ है। कहीं ना कहीं गलतियां हुई हैं और गलतियां जानबूझ की नहीं हुई हैं, अनजाने में गलतियां हुई हैं। इसलिए मैंने वीडियो को शुरुआत में बोला था कि हमारे जितने भी वी वी आई पीज़ हैं उनको कोई भी यात्रा करते समय मौसम विभाग की जो जानकारी आती है उसको इग्नोर नहीं करना चाहिए और पायलट पे फोर्स नहीं करना चाहिए। ये बेसिक चीज़ें होती हैं। और दूसरी चीज़ ये होता है कि जो आपका हेलीकॉप्टर्स की जो तकनीकी जांच होती है उस पर भी प्रॉपर ध्यान देना चाहिए। ये मैंने इस वीडियो के माध्यम से आप लोग को मैं इशारा कर रहा हूँ। थोड़ी सी गलतियाँ हुई हैं, लेकिन कुछ गलतियाँ जो थी वो मौसम को टालने वाली, उसको इग्नोर करने वाली थी। बहुत से लोगों ने मुझे मेल करके पूछा कि क्या कोई षड्यंत्र था। मैं ये बोलूँगा षड्यंत्र तो मैं नहीं बोलूँगा, लेकिन मैं ये कहूँगा कि अपनी गलती के कारण ये जो तेरह चौदह लोगों की डेथ हुई है, ये सब अपनी गलती के कारण गए हैं। यदि सही फैसले लिए जाते तो मेरे ख्याल से ये कुछ रिजल्ट और होता। लेकिन फिर मैं कहूँगा कि मृत्यु जो होती है उसकी जगह निर्धारित होती है और आदमी वहाँ पहुँच के शरीर का त्याग करता है। मैं अपने फॉलोअर्स को बताना चाहता हूँ कि कुंडली बिल्कुल सही है रावत जी की और उनकी मृत्यु ऐसी दुर्घटना के साथ में होनी थी। और सबसे बड़ी बात ये थी कि पति पत्नी को साथ में जाना था, वो कुंडली में कॉम्बिनेशन है, इसलिए साथ में डिपार्चर हुआ। मैं acharya salil चैनल के माध्यम से अपनी तरफ से श्रद्धांजलि प्रकट करता हूं और ईश्वर से प्रार्थना करता हूं कि भगवान उनकी आत्मा को शांति दे और अपने श्री चरणों में स्थान दे। नमस्कार।